बिहार में शराबबंदी कानून 2016 से ही लागू है और nitish kumar लगातार इसको लेकर बैठक पर बैठक करते रहते हैं। हाल के ही दिनों में उन्होंने सात घंटे की मैराथन बैठक की थी शराबबंदी कानून को लेकर, जिसमें बिहार सरकार के सारे मंत्री और सारे वरीय अधिकारी शामिल थे, जिसमें मुख्यमंत्री ने कड़े निर्देश भी दिए थे तमाम अधिकारियों और मंत्रियों को कि बिहार में शराबबंदी कानून को लेकर सख्ती बरती जाए। वहीं मुख्यमंत्री शराबबंदी कानून को लेकर लगातार जागरूकता अभियान चलाते रहते हैं और अब एक बार फिर मुख्यमंत्री शराबबंदी कानून को लेकर जागरूकता फैलाने के लिए कई जिलों का दौरा भी करेंगे, पूरे बिहार का भ्रमण करेंगे। लेकिन आपको बता दें कि बिहार में एक तरफ जहां शराब बंद है, वहीं दूसरी ओर सूखे नशे का प्रचलन बढ़ता ही जा रहा है। nitish kumar लगातार शराब, शराब माफिया और शराब पीने वालों पर शिकंजा कस रहे हैं, लेकिन सूखे नशे का प्रचलन बिहार में बढ़ता ही जा रहा है और युवाओं में खासकर इस सूखे नशे का प्रचलन बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि बिहार में शराब मिल नहीं रहा है और लोग उसका विकल्प तलाश रहे हैं और विकल्प के तलाश में सूखा नशा सामने आता हुआ नजर आ रहा है। कल हमने आपको एक खबर दिखाई थी जहां एक बुजुर्ग महिला जिसको कि कंकड़बाग थाने के पुलिस ने गिरफ्त में लिया था और उसके पास से पांच पैकेट ब्राउन शुगर की पुड़िया बरामद की गई थी। वहीं आज उस महिला का पुत्र भी पुलिस के हाथे चढ़ गया, उसके पास से भी ब्राउन शुगर की कई सारी पुड़िया बरामद हुई है और महिला के बेटे के साथ उसके दोस्त को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। यानी कि दो युवक ब्राउन शुगर का धंधा करते हुए पुलिस के हत्थे चढ़ गए और अब पुलिस उनको भी जेल भेजने की कार्रवाई कर रही है। वहीं पुलिस के हत्थे चढ़ने के बाद मीडिया के सामने जो धंधेबाज हैं, जो ब्राउन शुगर का धंधा करते हैं, उन्होंने क्या कुछ बताया है, क्या कुछ जानकारी दी है, पहले आप वो सुने।
का नाम है पार्वती देवी।
हम्म।
हमको दिलवाती थी, हमको पैसा दिलवाई थी चार हज़ार रुपया अथी पे
आइबो तब ने साहेब यहाँ तऽ यहाँ वहाँ यहाँ केना करे टांग छै
सूद पे।
सूद पर कि अपना बेचने के लिए ब्राउन शुगर।
यहाँ निकालल छै तऽ।
ब्राउन शुगर बेचने के लिए सूद पे पैसे लिए।
हाँ, सूद पर दिलवाई थी पैसा और वही हमको उससे बेचवाती थी।
कहाँ से लाते थे ब्राउन शुगर का खेप?
हम यहीं पर हमको लाते थे तो हमको देता था कोई और, लेकिन बिक के देता था। वो हमको नाम एड्रेस उसका नहीं मालूम है।
कितने में खरीदते थे?
तारा तारा देवी है।
हैं?
तारा देवी है, कृष्णा देवी है, कृष्णा मुखिया है।
तारा देवी है।
महिला देती थी आप लोग को, तारा देवी नाम की।
हाँ, हाँ, कृष्णा मुखिया।
कितने में लेते थे पुड़िया?
गुड़िया देता था पाँच सौ में।
और बेचते कितना में थे?
पाँच एक बेचते हैं ना पाँच सौ में देवे करता था वो।
अच्छा।
तो आप लोग बेचते कितना में थे?
जैसे साढ़े तीन सौ में देता था
हाँ
अच्छा।
हम नहीं बेचते थे हम ये है कि बेचता था और इससे बेचता था पाँच सौ में।
हाँ।
कितने दिनों से बेच रहे थे?
यही चार पाँच दिन से।
अच्छा नहीं लगता कि सूखे के नशे के व्यापार में तुम लोग हो, कितने लोगों का घर बर्बाद कर दिए?
ये तो मालूम है हाँ सर ये तो मालूम है। हम तो ज़्यादा दिन से नहीं कर रहे थे तो तीन यही चार दिन से ज़्यादा दिन से नहीं कर रहे थे हम लोग नशा। यही वाला व्यापारी।
लगभग कितने बच्चे खरीद लेते थे, कितने पुड़िया रोज सेल कर देते थे?
वही चार से पाँच छः ऐसा ही लगभग में।
सेल क्या नाम है
जी। मेरा नाम राहुल कुमार।
तुम्हारा?
सोनू कुमार सोनू सोनू मत।
तुम इसके साथ आ गए इस धंधे में।
नहीं सर हम काम करने के लिए जा रहे थे रास्ता में भेंट हो गया इसलिए हम अति हो गए।
तो आपने सुना जो दोनों धंधेबाज हैं उन्होंने मीडिया को बताया कि हम 4-5 दिनों से ब्राउन शुगर का धंधा करते थे और अभी तक लगभग प्रतिदिन 5-6 पुड़िया वो बेच दिया करते थे। वहीं जब मीडिया ने उनसे सवाल किया कि क्या आप कितनों के घर बर्बाद कर रहे हैं, तो उन्होंने इस बात को भी सही माना कि हाँ, हमारी वजह से कई लोगों के घर बर्बाद हुए हैं, कई लोगों की जिंदगी बर्बाद हो रही, लेकिन उन्होंने कहा कि हम ज्यादा दिन से ये धंधा नहीं कर रहे थे। अब देखने वाली बात यह हुई कि nitish kumar sharab bandi को लेकर तो अपनी पीठ थपथपा लेते हैं, लेकिन सूखे नशे के बढ़ते प्रचलन को लेकर वो क्या करेंगे, क्योंकि सदन में ये बात उठ चुकी है कि बिहार में sharab bandi के बाद सूखा नशा विकल्प में आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब nitish kumar इस पर कैसे लगाम लगाते हैं, ये देखने वाली बात हो, होगी, क्योंकि लगातार पुलिस के sharab bandi को लेकर छापेमारी में ब्राउन शुगर के धंधेबाज भी पुलिस की गिरफ्त में आ रहे हैं और लगातार ये मामला सामने आ रहा है कि ब्राउन शुगर यानी कि सूखे नशे का प्रचलन बिहार में शराब के विकल्प के रूप में सामने आ रहा है और लगातार प्रचलन में बढ़ता हुआ दिख रहा है। अब nitish kumar इस पर कैसे रोक लगाते हैं, या ये देखने वाली बात होगी। ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.